जय गौ माता की, जय भारत माता की। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि माँ भगवती की कृपा से आप लोग बहुत अच्छे होंगे और माँ भगवती की कृपा आप लोगों पर सदैव बनी रहे। मैं अंशुमन शर्मा आपका आपके अपने चैनल ज्योतिष साधना केंद्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज एक नए विषय को लेकर आप सबके सामने आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। विषय है दोस्तों गुरु पुष्य नक्षत्र योग। एक अद्भुत योग है, एक अद्भुत संयोग है जिसमें कोई भी प्रयास किया गया जो है सफल, सफलता जरूर प्राप्त होती है। यदि श्रद्धा और विश्वास के दिन इस दिन कोई भी कार्य किया जाए तो सफलता वैसे प्राप्त होती है जैसे कि दिवाली और होली के अवसर पर कोई कार्य किया जाता है। ये बड़ा ही अद्भुत दिन है। कई बार ये साल में दो बार प्राप्त होता है, कई बार तीन बार और कई बार एक बार ही इसका संयोग बनता है। और आगामी ये जो है अवसर आपको 25 अगस्त को प्राप्त होने जा रहे हैं। इसमें आप किसी भी प्रकार की परेशानी से परेशान हैं तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि अधूरी जानकारी किसी काम की नहीं होती है। संपूर्ण जानकारी से आप अपनी समस्याओं का समाधान भी कर सकते हैं और, और लोगों को वीडियो शेयर करके ये जानकारी आप उन तक भी पहुंचा सकते हैं। आगे बढ़ने से आप सबसे एक विनम्र निवेदन कि यदि आप इस समय हमारे सोशल मीडिया के किसी भी प्लेटफॉर्म पर इस वीडियो को देख रहे हैं तो पूरी वीडियो तक जानने के लिए, पूरी वीडियो देखने के लिए आपको हमारे YouTube channel ज्योतिष साधना केंद्र पर जाना होगा। चैनल को सब्सक्राइब करें यदि आप नए हैं, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आगे की और भी जानकारियां धर्म से जुड़ी हुई, ज्योतिष से जुड़ी हुई हम आप तक पहुंचा पाएं। अद्भुत जानकारी है, सुंदर जानकारी है। वीडियो को शेयर करें और कमेंट में अपनी राय जरूर दें। चलिए आगे बढ़ते हैं गुरु पुष्य नक्षत्र के संयोग की तरफ। दोस्तों ये संयोग 25 अगस्त को है और इसी दिन सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग, अभिजीत मुहूर्त, ऐसे दुर्लभ दुर्लभ संयोग हैं कि कोई भी किया गया उपाय सफल जरूर होगा। ऐसा नहीं है आप प्रयास करेंगे सफलता नहीं मिलेगी, क्योंकि इस दिन की विशेषता दिवाली और होली की तरह है। इसका प्रचार कम है, होली और दिवाली का प्रचार ज्यादा है। तो इसलिए दोस्तों इस दिन भी आप वैसा ही ध्यान भगवान का करें जैसा आप होली और दिवाली के अवसर पर करते हैं। उसी श्रद्धा के साथ आप उपाय करिएगा तो आपको सफलता जरूर मिलेगी।
आइए सबसे पहले जानते हैं किस प्रकार की समस्या में ये उपाय काम करता है। दोस्तों, ऐसी कोई समस्या नहीं है कि जिस पर, जिसके लिए इस दिन उपाय नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ब्रह्मांड के गुरु हैं, बृहस्पति देव हैं, देवता भी सानिध्य में जिनके चलते हैं, और ये सभी की कुंडली में बृहस्पति देव विराजमान होते हैं। और जहां बृहस्पति देव की विशेष कृपा आपको प्राप्त होनी प्रारंभ हुई, वैसे ही सभी ग्रह आपके इच्छा अनुसार आपके सौभाग्य को बढ़ाने के लिए शुभ परिणाम देना शुरू कर देते हैं, क्योंकि बृहस्पति देव को सभी ग्रह प्रणाम करते हैं। यदि बृहस्पति अच्छी स्थिति में आपकी कुंडली में नहीं है तो विद्या से संबंधित दुविधाएं, शारीरिक संबंध संबंधी समस्याएं, पेट से संबंधित समस्याएं, विवाह में बाधा, ग्रह बाधा, मकान बनाना चाहते हैं मकान नहीं बन पा रहा है, विवाह करना चाहते हैं विवाह नहीं हो पा रहा है, संतान संबंधित अनेकों प्रकार की समस्याएं, बिजनेस संबंधित समस्याएं, ग्रह क्लेश संबंधित समस्याएं, कोई भी समस्या है और आप लंबे समय से यदि उस समस्या से परेशान हैं, ग्रसित हैं और अनेकों प्रकार के आप प्रयास कर चुके हैं, परंतु अभी तक आपको किसी भी प्रकार का परिणाम प्राप्त नहीं हुआ। यदि आपके घर में बच्चे हैं, आप उन्हें पढ़ाना चाहते हैं परंतु उनका विद्या की तरफ किसी भी प्रकार का ध्यान नहीं है, हजारों प्रयास करने पर भी बच्चे के नंबर अच्छे नहीं आते हैं, तो आप ये उपाय उस बच्चे के लिए भी कर सकते हैं। बड़ा हो छोटा हो सभी के लिए ये उपाय कारगर रहेंगे, लेकिन शर्त सिर्फ केवल एक है, श्रद्धा की, भाव की, क्योंकि भगवान भाव के और श्रद्धा के भूखे होते हैं। यदि आप श्रद्धा और भक्ति के साथ इन उपायों को आप करेंगे, सफलता आपको जरूर मिलेगी। आइए चर्चा करते हैं कैसे उपाय करना है। दोस्तों, कल बुधवार के दिन आप अपने आसपास में कोई केले का वृक्ष ढूंढें और केले के समक्ष जाकर आप अपनी याचना करें, प्रार्थना करें कि प्रभु मुझे आपकी जड़ का एक छोटा सा अंश चाहिए और मैं इस इस प्रकार से जो भी आपकी परेशानी है, जो दुविधा है, वो आप पिता समझकर उनको उनके चरणों में प्रार्थना करिएगा, अपनी बात को रखिएगा और एक छोटा सा टुकड़ा तोड़ कर वहीं पर केले के समीप जड़ों में ही रख दीजिएगा।
और प्रार्थना करके आइएगा कि प्रभु कल मैं आपकी फिर से शरण में आऊंगा और इस अंश के द्वारा आपकी कृपा प्राप्त करने का सौभाग्य प्राप्त करना चाहता हूं। ऐसी कामना याचना के साथ आप बृहस्पतिवार के दिन सूर्य उदय के बाद सवा पर घर से निकलिएगा, अर्थात सवा सात, सवा आठ, सवा नौ, कोई भी टाइम ले लीजिएगा। तो ऐसे समय को देखते हुए स्नान ध्यान से निवृत्त होने के बाद, ये आपने जो समय देखना है वो स्नान करने के बाद, यदि स्नान उस दिन आप हल्दी डालकर करेंगे पानी में तो और भी ज्यादा उत्तम रहेगा। और केले के समीप जाकर, केले के समीप जाकर, और यदि आप घर से जल में हल्दी डालकर ले जाते हैं और एक दीपक लेकर चले जाते हैं, ये और भी ज़्यादा सर्वोत्तम हो जाता है। परंतु अगर आपके पास इन सब सामग्रियों की उपस्थिति नहीं हो पाती है तो केवल आप श्रद्धा से भी अपनी प्रार्थना कर सकते हैं। सामग्री से आप जल से स्नान करवाकर दीपक जलाकर भगवान बृहस्पति से, नारायण से प्रार्थना करें कि मेरे मालिक, मैं इस संसार में हजारों प्रयत्न करने पर भी समस्याओं से नहीं निकल पा रहा हूं और आपकी आज इस शुभ अवसर पर, इस गुरु पुष्य नक्षत्र संयोग में मैं आपकी दया का पात्र बनना चाहता हूं, आपकी असीम कृपा प्राप्त करना चाहता हूं, आपका आशीर्वाद प्राप्त करना चाहता हूं। तो दोस्तों, ओम बृहस्पते नमः इस मंत्र का जाप करते हुए आप वो जड़ का अंश पीले कपड़े में लेकर आप अपने घर के लिए आ जाइए और घर आकर उस जड़ को आप पंचामृत में डाल दीजिएगा। पंचामृत में डाल दीजिएगा और आप ओम बृहस्पते नमः या फिर ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः या फिर ओम क्लीम बृहस्पते नमः, जो भी मंत्र आपको उत्तम लगे इन तीनों मंत्रों में से उस मंत्र का जाप प्रारंभ कर दीजिए। जितनी आपकी सामर्थ्य है, 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट, 1 घंटा, 2 घंटा, जितना आप करेंगे उतना ही ये प्रयोग अद्भुत बनेगा। परंतु ध्यान केवल इसी कार्य में रहे, इस बात का आप ध्यान जरूर रखिएगा। जितनी संख्या में हो सकता उतना जाप करने के बाद फिर आप इस जड़ को शुद्ध जल से, गंगा जल से स्नान करवाइएगा। गंगा जल से स्नान करवाने के बाद हाथ में पीले चावल लेकर आप भगवान बृहस्पति से प्रार्थना करिएगा मंत्रोच्चारण के साथ।
जो भी आपने मंत्र का जाप किया है, पांच मिनट उस मंत्र का जाप करके प्रार्थना कीजिएगा कि भगवान, आज आपके इस अंश के द्वारा मैं अपने भाग्य का उदय चाहता हूं, मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहता हूं। मेरी अनेकों प्रकार की जो जो समस्याएं हैं उन सब समस्याओं से निकलने का आज के इस शुभ अवसर पर मैं आपका आशीर्वाद प्राप्त करना चाहता हूं। तो इस प्रकार प्रार्थना और जाप करते हुए वो चावल उस पर छोड़ कर हल्दी से तिलक करके उस जड़ के अंश को आप पीले कपड़े में सील लीजिएगा। जैसे कि हम कई बार नग को चेक करते हैं या कोई यंत्र को कपड़े में रखकर चारों तरफ से सील देते हैं, तो उसी प्रकार से उस कपड़े में उस जड़ को सीलने के बाद आप शुभ टाइम को देखते हुए, शुभ तो वैसे पूरा ही दिन है, सवा का टाइम देखिएगा। जब भी आप ये कार्य करें तो सवा का टाइम देखिएगा और अपने राइट हाथ की बाजू पर इसको बांध दीजिएगा और फिर देखिएगा आप इस दिव्य प्रयोग का अद्भुत स्वरूप, अद्भुत फल देखिएगा आप इसका। आपके मन को शांति भी मिलेगी और जो जो आपकी बाधाएं हैं वहां वहां आपको उन समस्याओं से निकलने का मार्ग भी प्राप्त होगा। और डेली आप इस मंत्र का जाप जरूर करिएगा जो आपने इस अवसर पर किया है। इसके अलावा दोस्तों, यदि आप केले की जड़ से संभव नहीं हो पाए, दूसरा उपाय, लेकिन सर्वोत्तम यही उपाय है। द्वितीय उपाय है कि पीली हल्दी की गांठ को लेकर, हल्दी की गांठ को लेकर पीली होनी चाहिए, कुछ गांठें काली होती हैं, काली नहीं होनी चाहिए, पीली हो, उसका छोटा सा अंश लेकर वैसे ही प्रयोग कीजिएगा पंचामृत में डालने का और जाप करने का और पीले कपड़े में सीलने का, और अपने राइट हाथ की बाजू पर बांध दीजिएगा। ये भी प्रयोग अद्भुत है, फल इसका भी आपको अच्छा ही प्राप्त होगा। इसके अलावा दोस्तों, कल के दिन आप पीली चीजों का दान करते हैं, सॉरी बृहस्पतिवार के दिन 25 अगस्त को यदि आप और भी दिव्य प्रयोग करते हैं, जैसे कि पीली चने की दाल का दान करना, केले का दान करना, पीले वस्त्र का दान करना। बुधवार के दिन आप चने की दाल को भिगो देते हैं और बृहस्पतिवार के दिन उसमें थोड़ा सा गुड़, गुड़ मिलाकर, ज़्यादा गुड़ नहीं, क्योंकि गर्मी के दिन है और गाय को यदि ज़्यादा गुड़ खिलाएंगे तो उसको दिक्कत होगी, तो थोड़ा सा गुड़ मिलाकर यदि आप गाय को खिलाते हैं तो इसका भी आपको अद्भुत फल प्राप्त होगा। और यदि आप घर रहकर आप हरिद्वार के स्नान का फल प्राप्त करना चाहते हैं तो सुबह जब आप बृहस्पतिवार को 25 अगस्त को उठते हैं तो पानी की बाल्टी में, खाली बाल्टी में पहले गंगा जल डालिएगा, फिर थोड़ा उसमें काला तिल, सफ़ेद तिल और थोड़ा सा आंवले का टुकड़ा डालिएगा। आंवले की बड़ी अद्भुत महिमा है, फिर आपको किसी और वीडियो के माध्यम से बताएंगे। तो दोस्तों थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिएगा और फिर इस अद्भुत जल में स्नान करिएगा। अनुभव कीजिएगा कि आप इस समय हर की पौड़ी पर विराजमान हैं और माँ गंगा का साक्षात्कार करते हुए आप स्नान कर रहे हैं। तो दोस्तों फल वैसा ही प्राप्त होगा जैसा कि वहां पर स्नान करने से होता है। मन को शांति भी वही प्राप्त होगी जो वहां पर जाकर स्नान करने से होती है। इस दिन आप ध्यान करिएगा, मेडिटेशन कीजिएगा, जाप कीजिएगा, मन कर्म वचन से एक सन्यासी का जीवन एक दिन जी कर देखिएगा। बृहस्पति की आप पर अद्भुत कृपा प्राप्त होगी आपको और जन्म जन्मांतर के आपको कष्टों का निवारण इस दिन आपके पुण्य तप ध्यान से उन सब कर्मों से निकलने का आपको मार्ग प्राप्त हो सकता है। इस इस जन्म की समस्याओं से नहीं मित्र, पूर्व जन्म के जो, क्योंकि इस जन्म में जो हमारे खेल चलता है उसका संबंध कहीं ना कहीं पूर्व जन्म से होता है। तो वो जो पूर्व जन्म के कर्मों के अनुसार जो दुविधाएं हैं सभी से निकलने का आपको मार्ग प्राप्त हो जाएगा। आज के लिए दोस्तों इतना ही। फिर किसी नए विषय के साथ आप लोगों से ज़रूर रूबरू होंगे और खुशी होती है कि आप लोगों तक ये जानकारी पहुंचा पाते हैं। और आप वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। आपको वीडियो कैसे लगी है कमेंट में गौ माता की जय हो ये ज़रूर लिखिएगा। और जो आपको ये जानकारी प्राप्त करने के बाद ज्ञान प्राप्त हुआ है उसके बारे में भी आप अपने विचार ज़रूर प्रकट।